स्काइटनिंग में बहुत बहुत शागत है आप लोग देख रहे हैं धेरो फूल मेरे प्लांस में खिले हुए हैं और बहुत सारे समझ दीजे इतना खुबसूरत लगता है जब हमारे यां फुलावर खिलते हैं और बहुत दिल में खुशकून होता है देखे कितने धेरो फटलाइजर लेके आई हूं जो बहुत बिजी फ्रेंड्स हैं हमारे जो अपने प्लांटों की केर नहीं कर पाते हैं फटलाइजर घर में नहीं बना पाते हैं तो उनको बाहर से लेके वो फटलाइजर बता है वो केमिकल नहीं होना चाहिए ऐसा फटलाइजर है जो इसली ह प्लाइजर जगसर अपने प्लांटों को देती रहती हूं और फिर में जगें कलियां है और बहुत अच्छी कॉंटिटी में कलियां है चोटा सा प्लांट है और इस प्लांट का नाम भी मैं आपको बता दूँ अब भूल जाए ना मंडी विला है इसकी कई वराइटी आती है देखें रहें चारों तरव आपको कलियां चोटी चोटी तयार हो रही है बहुत अच्छी फ्लाविंग भी हो रही है प्यारीसी जो मैं फटलाइजर आज बताऊंगे आपको एक महीने में स्रीप आपको वन स्पून देनी है और बिजिस इतने फ्रेंट्स हो तो उनको कोई प्रॉब्लम में फूलों का शौक है यह हम इसको पॉट में देखिए मेरे यह पांच इंसे चैन्स का पॉट है समझ लीजिए उसमें यह लगी हुई है अभी मैं रिपॉर्ट भी नहीं करूंगी थोड़ से रुट के करूंगी रिपॉर्ट और अभी इस फ्लावरिंग का टा कुछ फ्लावर उस्कमियँ नहीं मुझा है इस काूज है तो मेरे कोशिच तो मुझे बहुत बबलांगी ऐसा जाता मिल जाता मिल जाता माया यह टापिंग मुआइब जे लिंगए सबसे पहले मिटी की बात कर लेते हैं इसने की मिटी बलकु शॉफ्ट चाहिए होती है कैसी मिटी इसको हम बनाना चाहिए वसी बताती हुम्हें प्राणी लीप्स होती है उसकी में खाद ज्यादा तर बना के रखती हूँ वह एड कर लेती हूँ और उसमें मेरा 30% काउडंक बर्मी कंपोसिया कोई आपके पास हो वह एड कर लीजिए उसमें यह प्लांट लगा दीजिए इसकी कटिंग भी लग जाती है बहुत आसानी से स कुछा सकते हैं थनी थीकिनिस वाली पैंसिल की साइज की होती है कटिंग को लगा सकते देखे इस तरह से कटिंग आपको मिल जा तो यह लिल लगा ली शिर्याव के फूल के बीच अभी तो दिखे हैं बनेंगे तो बतावह की दिखाओंगी जरूर आपको वह कम से कम तब तक मैं इसको रिपॉर्ट नहीं करने वाली दूसरे पॉर्ट में बड़े पॉर्ट में कम से कम पॉर्ट आठ ने दस इंच का बास पॉर्ट दूंगे इसको अफिशन्ट होता है जब इसको बहुत दिन होगे ज्यादा रूट साहर तभी इसको चेंज किजिए जारो चें की टाइम की नहीं लगती है उसके बाद यह दिखिए कोई भी आपको लीप्स खराब नहीं दिखरी फूल भी बहुत अच्छे हैं और काफी दिन दो दो तिन चार चार दिन फूल टिकते हैं इसके और खूब सूरत भी लगते देखने में मुझे यह कलर बहुत पसंद है औ तो बहुत प्यार है और इसको डॉर्मेंसी पीरेड में यह ज्यादा था था थोड़ा थोड़ा रूप के वीच भी जो फ्लावरिंग करता रहता है तो यह हो गया हमारे फ्लावरिंग की बात आप मैं जो को आपको फटलाइजर स्कीन पर दिखाऊंगी मैं इसका लिग कि म मेरे पार रैपर मैंने चेंज करती हूं मैं जब हमेशा रैपर हटा देती हूं तो रैपर की तरह आपको जो फटलाइजर वो दिखाती हूं देखिए स्क्रीम पर आपको जो दिख रहा है इसी वीड फटलाइजर है आप इसके दानेदार भी आता है लिपकिट में भी आता दानेतार ब्लैक थोड़ा से ब्राउन इस तरह से किसके गलर मझवार अब यह आया है मेरे पर ब्लैक लेकर में आभी आपको दिखाऊंगी चरूँ मैं एक रैपर में रख से अच्छा मैं पॉर्ट उसमें रखती हो डिबो में चलिए यह देखिए मेरा इतना बचा हुआ है म मैं हर महीने अपने प्लांटों को एक एक स्पून यह देती रहती है कोई केमिकल इसमें नहीं है नेचुरल है नेचुरल और गैनिक फटलाइजर ही में जाता था सोस्ती हो देने के लिए तो कोशिश करिए एक स्पून से लंग लंसम दे रही हूं आधी यह देख रहे हैं इतनी देती हूं जब भी हम इसको दे तो भी यह बात का ख्याल रखें कि प्लांट में आपको ज़्यादा और फटलाइजर देनी की ज़रूरत नहीं पर यह सफिशेंट इसके लिए स्रिप मैं पर मिट्टी बनाई थी तभी मैंस खाद डाली थी उसके बाद से मैंने खाद तो पानी गोल बना के उसको स्प्रे कर दीजिए तो रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगी दोनों तरफ से इसको खाद मिलेगी तो बहुत अच्छे सर्वाइब करता है तो यह देखिए मैं इस तरह से फाइला दे दी हूं इसमें पूरे मैं एक ही जगे लग रग रग गिर क इसे इसमें घुल जाती है और मिल जाती है तो यह बहुत अख्छा होता है तो यह आप बहुत एसली आपको कोई मेहनद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसकी बात कर लेतेगे देगी इसको हमने पानी कैसा देना है इसको हर पकогी मिठी निबरानी है मिठी में और प्लांटों में हीडे लग जाते हैं पत्ति खाने तो आप इसमें नीम ओल कर स्प्रे कर लीजिए आप बिसके कोड़ी में आपको पूरी जानकारी बता दी इस कोड़ों जोई जानकारी लेना चाहते हैं मेरे वीडियो पर कमेंस कर सकते हैं वीडियो अगर पसंद है लाइ जानकारी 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 जानक